नमस्कार, मैं विकास कुमार मील। आज का हमारा टॉपिक है भारत के द्वीपीय प्रदेश। जैसा कि हम लोग पढ़ चुके हैं कि भारत को भूआकृतिक दृष्टि से पाँच भागों में विभाजित किया जा सकता है, जिसमें उत्तरी पर्वतीय प्रदेश, मध्यवर्ती मैदानी प्रदेश, प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश, तटवर्ती मैदानी प्रदेश एवं द्वीपीय प्रदेश। आज हम लोग भारत के द्वीप एवं द्वीपीय समूह के बारे में अध्ययन करेंगे। द्वीपीय समूह के अध्ययन में हम लोग अगर बात करें तटवर्ती द्वीपों की, तो गुजरात के दक्षिणी खंबात की खाड़ी में आलिया बेट, खड़िया बेट जो द्वीप हैं वह नर्मदा ताप्ती के मुहाने पर है। इसके अलावा हेनरे, केनरे, बुच्चर और एलिफेंटा, ये जो द्वीपीय समूह हैं ये मुंबई के पास है। बहुत बार क्वेश्चन आता है कि मुंबई के पास स्थित द्वीपीय समूह के नाम बताइए। हेनरे, केंद्रे, बुचर एवं एलिफेंटा। फिर पाम्बन और हेम्बर की बात की जाए, हेर की बात की जाए तो ये मन्नार की खाड़ी में स्थित है भारत के दक्षिणी भाग में। श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश के तटवर्ती भाग में स्थित है। फिर चांदीपुर और व्हीलर उड़ीसा तट के पास स्थित है। गंगा सागर गंगा के डेल्टा के पास स्थित है। न्यू मोरे द्वीप जो गंगा के डेल्टा के पास एक द्वीप है जो वर्तमान में समुद्र में डूब गया है। गंगा के डेल्टा द्वारा निर्मित ये द्वीप समूह है जो कि वर्तमान में समुद्र में जलमग्न हो गया है। बात की जाए दो बड़े द्वीप समूहों की, तो पहला है लक्षद्वीप द्वीप समूह। प्रवाल संरचना द्वारा निर्मित ये एक एटोल द्वीप है जिसकी औसत ऊंचाई 9 से 14 मीटर के करीब है। क्वेश्चन कई बार पुटअप क्या होता है, भारत में कौन सा द्वीपीय समूह या कौन सा समूह प्रवाल द्वारा निर्मित है? आंसर होगा लक्षद्वीप द्वीपीय समूह। इसमें कुल 36 मुख्य द्वीप हैं जिसमें अमिनी द्वीप और मिनिकाय मुख्य हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं, कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में या फिर एकेडमिक एग्जाम में पूछ लेते हैं कि 9 डिग्री जो अक्षांश रेखा है, जो 9 डिग्री जो चैनल है, वह जो जलमार्ग है वह कहाँ स्थित है? अमिनी द्वीप में। फिर 8 डिग्री अक्षांश या 8 डिग्री जो चैनल है वह मिनिकाय द्वीप में स्थित है और मालदीव द्वीप समूह से अलग करता है।
इसके अलावा अगला जो द्वीपीय समूह है वह है अंडमान निकोबार द्वीपीय समूह। बंगाल की खाड़ी में लगभग 90 डिग्री पूर्वी देशांतर के अनुरूप और 204 मुख्य द्वीपों का समूह है, जिसे 90 डिग्री पूर्वी कटक भी कहा जाता है। जैसा कि हम लोग लक्षद्वीप में द्वीपों की संख्या के बारे में पढ़ रहे थे, लक्षद्वीप में जहाँ 36 मुख्य द्वीप हैं, वहीं अंडमान निकोबार द्वीप समूह में 204 मुख्य द्वीपों का समूह है। यहाँ औसत ऊंचाई 300 से 700 मीटर है। ये हिमालय का विस्तार और टर्सरी संरचना का क्षेत्र है। इस द्वीपीय समूह की सर्वोच्च जो चोटी है वह माउंट सेडल है। अंडमान, यहाँ जो प्रमुख द्वीपीय समूह है वह अंडमान द्वीप समूह है और निकोबार द्वीप समूह है। अंडमान में उत्तरी अंडमान हो गया, मध्य अंडमान, दक्षिण अंडमान और लघु अंडमान। फिर निकोबार में कार निकोबार और ग्रेट निकोबार। लघु अंडमान और कार निकोबार को 10 डिग्री अक्षांश रेखा या जिसे 10 डिग्री चैनल कहा जाता है, वह एक दूसरे को अलग करती है। बहुत बार क्वेश्चन पुटअप किया जाता है कि 10 डिग्री चैनल या 10 डिग्री अक्षांश रेखा किन दो द्वीपों को अलग करती है या किन दो द्वीपों के मध्य स्थित है, तो उसका आंसर होगा लघु अंडमान तथा कार निकोबार। अंडमान द्वीप समूह में ज्वालामुखी द्वीप भी हैं, जैसे बैरन द्वीप, नारकोंडम द्वीप आदि ज्वालामुखी पर्वत यहाँ स्थित है। इस प्रकार आज का जो हमारा टॉपिक है भारत के द्वीपीय समूह, वो यहीं समाप्त होता है। कल किसी नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। धन्यवाद।